पहले जो बजरंग बली भगवान नहीं थे, अब वही बजरंग बली भगवान कृपा करें कि हम अटूट रहें और देश की सेवा करें। इसे कहते हैं थूक कर चाटना। नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी, आप देख रहे हैं JANHit AWaz. MANOJ MUNTASHIR ने अब माफी मांग ली है। किस बात के लिए? कि भावनाएं आहत हो गई लोगों की। ADIPURUSH मूवी को आए हुए एक महीने से ज़्यादा हो गया है और मूवी आने के बाद लगातार लोगों में आक्रोश था। लोग अपनी भावनाएं आहत होने के लिए लगातार MANOJ MUNTASHIR को माफ़ी मांगने के लिए बोल रहे थे, लेकिन तब मुंतशिर ने माफ़ी नहीं मांगी और अलग से दलीलें पेश करने लग रहे थे। लगातार उन्होंने टीवी इंटर टीवी में इंटरव्यूज़ दिए और कहा कि बजरंग बली भगवान नहीं है, वो तो भक्त हैं, हम उन्हें भगवान मानते हैं। भगवान राम के पास तो शक्तियां नहीं थी और ऐसे ही और भी कई सारे दलीलें उन्होंने दी। लेकिन अब आज उन्होंने तड़के सुबह माफ़ी मांग लिया है। माफ़ीनामे में उन्होंने क्या लिखा है मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। मैं स्वीकार करता हूँ कि फिल्म ADIPURUSH से जन भावनाएं आहत हुई हैं। अपने भाई, अपने सभी भाइयों बहनों, बड़े पूज्य साधु संतों और श्री राम के भक्तों से मैं हाथ जोड़कर बिना शर्त, ध्यान दीजिए, बिना शर्त माफी मांगता हूं, क्योंकि थोड़े दिन पहले वो लगातार दलील दे रहे थे, इसलिए अब बिना शर्त माफी मांगता हूं। भगवान बजरंग बली, गौर कीजिए, थोड़े टाइम पहले भगवान बजरंग बली जो थे वो भगवान नहीं थे, वो सिर्फ भक्त थे। वो MANOJ MUNTASHIR ने उन्हें भगवान बना दिया था। तो भगवान बजरंग बली हम सब पर कृपा करें, हमें एकजुट और अटूट रहकर अपने पवित्र सनातन और महान देश की सेवा करने की शक्ति दे, ये उन्होंने कहा। इनके ट्वीट के बाद लगातार लोगों की भी प्रतिक्रिया आई है और उसमें लोगों ने क्या कुछ कहा है ये भी सुनिए। काफ़ी देर कर दी, जब फिल्म फ्लॉप हो गई, सिनेमा घर से उतरनी शुरू हो गई, जब खोने को कुछ नहीं बचा, जब जनता का आक्रोश खुद ही ठंडा हो गया, तब माफ़ी मांग रहे हो। यह काम तो फिल्म रिलीज होने के कुछ दिन के भीतर ही होना चाहिए था, लेकिन तब तो आप कलेक्शन गिनाते और फिल्म का बचाव कर घाव पर नमक छिड़कने में व्यस्त थे। अब फिल्म की कमाई पूरी हो गई है तो माफ़ी मांग रहे हैं। खैर, देर आए दुरुस्त आए। एक अन्य यूजर ने लिखा है, आपने माफ़ी तब मांगी जब सारी अकड़ ढीली हो गई, जब पूरा देश ADIPURUSH पर आक्रोशित था, तब आप बेशर्मी से आभार आ, मेरे देश लिखकर कलेक्शन दिखा रहे थे। उसके बाद ADIPURUSH के मेकर्स व अपने अपराधों को बेशर्मी से बचाव कर रहे थे, यानी टीवी इंटरव्यूज दे रहे थे। आपको लगता था कि हिंदू समाज मूर्ख है, आपको महर्षि वाल्मीकि या तुलसी बाबा मानकर आपकी हर बात मान लेगा, लेकिन जब थिएटर से फिल्म उतर चुकी है, लागत भी नहीं निकल पाई, तब माफी मांग रहे हैं। वैसे ही ADIPURUSH में हुए अपराधों के लिए या आपके आगे के प्रोजेक्ट फ्लॉप ना हो जाए उसके लिए माफी मांग रहे हैं। एक और यूजर्स ने लिखा, जब लोगों ने शो से बाहर कर दिया, एंकरिंग से बाहर कर दिए गए, नए कॉन्ट्रैक्ट मिलने बंद हो गए, तब जाके माफी मांग रहे हो। अब बहुत देर हो चुकी है मुंतशिर, लोगों ने आपकी सच्चाई जान लिया है, आपके अर्थ प्रेम को पहचान लिया है, अब माफी का कोई मतलब नहीं है। साफ तौर पर लोगों ने अपनी राय बता दी है कि अब माफी का कोई मतलब नहीं है। वहीं एक सवाल ये भी है कि ये माफीनामा क्यों? क्या 27 जुलाई, आने वाले 27 जुलाई से MANOJ MUNTASHIR डर गए हैं? क्योंकि आने वाले 27 जुलाई को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने साफ तौर पर कह दिया है कि मूवी जो बनी है फिल्म ADIPURUSH के मेकर्स और डायरेक्टर दोनों ही आ, तलब होंगे, उसके बाद ही आगे की सुनवाई होगी। तो क्या आ, कोर्ट के आ, सुनवाई से MANOJ MUNTASHIR डर गए हैं या आगे के आने वाले प्रोजेक्ट उनके फ्लॉप ना हो जाए इस वजह से डर गए हैं? और उन्होंने पहले माफ़ी क्यों नहीं मांगा? क्या प्रॉब्लम थी, पहले माफ़ी मांग लेते? क्या वो इस चक्कर में थे कि जैसे कि पिछले कुछ समय से चल रहा था कि पहले फिल्म आती है, उसके बाद कंट्रोवर्सी होती है और फिल्म उसके बाद हिट हो जाता है, तो क्या वो भी इसी चक्कर में थी कि कंट्रोवर्सी होगी तो मूवी उनका जो है वो हिट हो जाएगा, मूवी के कलेक्शंस आ जाएंगे अच्छे। वहीं एक बात और है, कुछ समय पहले, थोड़े छः महीने पहले ही MANOJ MUNTASHIR सिर्फ MANOJ MUNTASHIR हुआ करते थे, लेकिन अब MANOJ MUNTASHIR MANOJ MUNTASHIR SHUKLA हो गए हैं। शुक्ला मतलब ब्राह्मण पंडित। उनके अब उनसे सवाल ये है कि वो तो ब्राह्मण है, उनसे देशद्रोह कैसे हो गया? कुछ समय पहले MANOJ MUNTASHIR ने भोपाल के एक कार्यक्रम में राहुल गांधी पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था, विदेशी माता से पैदा हुआ पुत्र कभी देशभक्त नहीं हो सकता। राहुल गांधी पर यह बोला गया था, विदेशी माता मतलब सोनिया गांधी। तो महाराज आप तो देसी माता से पैदा हुए थे, आप तो राष्ट्रभक्त थे, आपसे ये गलती कैसे हो गई? आप देशद्रोह कैसे कर बैठे?
लाखों लोगों की भावनाओं को आहत कैसे कर बैठे? आहत करने के बाद भी आपने समय पर माफ़ी नहीं मांगी। जब आपको दिखा कि आपका नुकसान होने जा रहा है, अब आपका मतलब ख़त्म हो गया, अब आपका नुकसान होगा, उसके बाद आपने माफ़ी मांगी है। इसके पीछे का मंतव्य क्या है? लोगों का सवाल यही है कि आपने, आपको जब माफ़ी मांगने की ज़रूरत थी तब आपने लगातार इंटरव्यू दिए, तब आपने माफ़ी नहीं मांगी, लेकिन अब आप माफ़ी मांगकर अपने सारे किए कराए को लीपा पोती करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं आपके टीवी सारे टिकट बुकिंग बंद हो चुके हैं, मूवी जो है वो पर्दे से उतर चुकी है। लोगों का साफ तौर पर यही कहना है कि जब आपकी आपका काम ख़त्म हो गया तो आप माफ़ी मांगने का काम कर रहे हैं। सवाल यही है कि माफ़ी आपको मिलेगी कि नहीं, जनता आपको माफ़ करेगी कि नहीं। तो सवाल यही है कि क्या आपने इस वजह से माफ़ी मांगी कि आपके प्रोजेक्ट्स अब मिलने बंद हो गए हैं, आपकी मूवी अब पर्दे से उतर चुका है, टिकट बुकिंग हो चुकी है, तो जितने कलेक्शन होने थे वो तो भैया हो चुके, अब तो और कुछ आस बची नहीं है, तो माफ़ी मांगकर लीपा पोती कर दो। और ये भी सवाल है कि क्या जनता माफ़ करेगी, क्या भूल जाएगी जनता कि कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, जलेगी भी तेरे बाप की। हनुमान जी से ऐसे डायलॉग बुलवाना और भगवान राम की और सीता के साथ ऐसे ऐसे जो भी आपने राइटिंग की, वो क्या जनता भूल जाएगी और इतनी आसानी से माफ़ कर देगी? सवाल यही है, सोचना आपको है कि आपको माफ़ करना है कि नहीं। ऐसे तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Janhit Awaz. कमेंट बॉक्स में हमें अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें।